आज हम भोचपूरी के उन पांच बड़ी फिल्मों की बात करने वाली हैं जिन्होंने कमाई के मामले में सभी को पीछे छोड़ दिया जी हाँ जिसमें लागत तो लगी थोड़ी सी लेकिन जब पैसे कमाने की बारी आई तो छपड़ भाड के इन फिल्मोंने कमाई की तो चलिए शुरुआद करते हैं और हमारी इस लिस्ट में पहली फिल्म है ससुरा बड़ा पैसे वाला ये फिल्म 2005 में रिलीज हुई थी फिल्म के मुखे कलाकार थे मनोस दिवारी और रानी चटर जी आपको ये जान के हैरानी होगी कि फिल्म में लागत यानि कि फिल्म की कुल लागत सिर्फ 30 लाख रुपे थी और कमाई के मामले में इस फिल्म ने पहले नंबर पर है और दूसरी फिल्म का नाम है पंडित जी बताई नम या कब हुई इस फिल्म में रवी किशित और नगमा में लीड में थी यह फिल्म भी तकरीबन 25 से 30 लाख रुपे की बीच में बनी थी और यह फिल्म 2005 में ही रिलीज हुई थी जब ससुरा बड़ा प पढ़ भाड कर कमाई की थी और इस फिल्म ने भोचपुरी इंडस्ट्री में लोगों का और भी ध्यान आकर शित किया आपको बता दे कि इस फिल्म की कमाई इतनी ज्यादा हुई थी कि फिल्म के प्रोड्यूसर को भी यह की नहीं था कि जितना पैसा वो लगा रहे हैं उस कमले में बड़ी से बड़ी फिल्मों को पचाड दिया कभी किसी ने नहीं सोचा था कि पवन और रानी की एक फ्रेश जोड़ी आएगी और बॉक्स ओफिस पर इतना धमाल मचाएगी यह फिल्म 2008 में रिलीज हुई और उस साथ सबसे जादा कमाई करने वाले फिल्मों में स और इस फिल्म ने नया किर्तिमान स्थापित किया 2008 कई मायने में भोजपूरी इंडस्ट्री के लिए बड़ा ही बेहतरीन साल रहा यही वो साल था जब निरहुआ और खेसारी ने भोजपूरी इंडस्ट्री में धीरे धीरे ही सही लेकिन अपना पैर जमाना शुरू कर दि दो हजार आठ में निरहुआ रिक्सा वाला फिल्म आए जिसमें पाखी हेगडे और दिनेस लाल यादव की एक फ्रेश चोड़ी दर्शकों के सामने आए कभी किसी को नहीं लगा था कि ये फिल्म इतना बड़ा धमाका करेगी और बॉक्स ओफिस बर इतनी पैसे कमाएगी सभी को लगा ये फिल्म आया राम और गया राम की तरह हो जाएगी ये फिल्म आय और बताया जाता है कि 40 से 45 लाग की लागत में बनी इस फिल्म ने तकरीबन अपनी लागत से 10 गुना जादा पैसा कमाया और इस फिल्म ने भूचकुरी इंडस्ट्री को एक फ्रेश चोड़ी दी दिनेस लाल यादव नी रहुआ और पाथी हेगले हम बात करने वाले हैं अपने पाच्ची फिल्म के बारे में जी हाँ पाच्ची फिल्म भी बहुत ही इंपोर्टेंट है वो इसलिए कि इसी फिल्म ने खेसारी लाल यादव जैसा इस सूपर स्टार हमारी भूचकुरी इंडस्ट्री को दिया अगर आपको यकीन न हो तो हम यहाँ पे उनकी पहली फिल्म याले की साजन चले ससूराल से रिलेडिड एक स्टोरी बताने वाले हैं वो ये कि साजन चले ससुराल को पहले डिस्ट्रिब्यूटर नहीं मिल रहे थे जैसे तैसे तो इसे डिस्ट्रिब्यूटर मिले और आपको यहां बता दे कि दिनेस लाल यादो निरहुआ ने बड़े ही एहम भूमिका निभाई थी इस फिल्म में वो किसी ड्रोल में न थे लेकिन डिस्ट्रिब्यूशन के मामले में खेसारी लाल यादो की इस फिल्म को दिनेस लाल यादो निरहुआ ने ही डिस्ट्रिब्यूट किया था जी हाँ दिनेस लाल यादो नी रहुआ अगर ना होते तो खेसारी लाल यादो आज खेसारी लाल यादो ना होते और उनकी पहली फिल्म कभी रिलीज नहीं होती जी हाँ प्रड्यूसरों की जेब भर गई और कभी किसी ने सोचा नहीं था कि जिस फिल्म को डिस्ट्रिब्यूटर नहीं मिल रहे हैं वो कमाई के मामले में सबसे उपर आ जाएगी जी हाँ ये फिल्म उस साल की रिलीज सभी फिल्मों से जादा कमाई की और खेसारी लाल यादो रातो राज सुपर स्टार बन गए तो ये रही हमारी वो पाज फिल्में जिन्हें डिस्ट्रिब्यूटर नहीं मिल रहे थें लेकिन कमाई के मामले में आज वो भोचपुरी इंडस्ट्री में सबसे आ गये हैं बहुचपुरी जेकेत की होट और पसालिदार गोसिप के न हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नभूडी